Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लेडीज woollen socks बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए हमने दो कलर की ऊन ली है और दस नंबर की सलाई। सलाई में हमने पच्चीस फंदे डाल लिए हैं और इन फंदों को हम इस तरह से उल्टा उल्टा बुन लेंगे, यानी कि अपनी साइड में ही बुनेंगे। पूरी सिलाई को हम उल्टा बुनकर तैयार कर लेंगे और दूसरी सिलाई को भी हम पीछे से उल्टा ही बुनेंगे। हम इस तरह की एक पट्टी बनाकर तैयार कर लेंगे, जिसमें हमने सात धारी ब्लैक कलर की ऊन से तैयार की है और एक धारी में चार सिलाई हैं। चार चार करके हमने छप्पन सिलाई कर ली है। उसके ऊपर हमने बाईस लाइनें बनाई हैं, जिनमें चवालीस चवालीस सिलाई हैं। इस तरह से हम बनाकर ऊपर फिर हम ये सात लाइन ब्लैक कलर की ऊन से बनाएंगे। इस तरह से हम एक पट्टी बनाकर तैयार कर लेंगे और इससे हम socks बनाकर तैयार करेंगे। दूसरी सिलाई भी हम उल्टी उल्टी अपनी तरफ को बुन लेंगे। इस तरह से हम चार सिलाई बुनेंगे, इसमें दो लाइनें आ जाएंगी। फिर हम ब्लैक कलर की wool लगाएंगे। इस तरह से बुनते हुए पूरी सिलाई को बुन लें। पूरी सिलाई करने के बाद हम उल्टी तरफ से फिर उल्टा बुनेंगे और उल्टी तरफ हम ब्लैक कलर की wool जोड़ लेंगे। इस तरह से दो धारी बनकर तैयार हो गई हैं। अब हम ब्लैक कलर की wool जोड़ लेंगे। हमने चार सिलाइयाँ पूरी कर ली हैं। चार सिलाई हम ब्लैक wool से करेंगे। इसी तरह से इसमें दो धारी आएंगी। दो धारी बनाने में चार सिलाई पूरी हो जाती है। इस तरह से हम छप्पन सिलाई बुनकर तैयार करेंगे दोनों कलर की wool से। अब हम ब्लैक कलर की wool से इस तरह से उल्टा उल्टा बुनेंगे। पूरी सिलाई हम इसी तरह से बुनकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से हमने अगली सिलाई अपनी तरफ से फिर उल्टी बुनेंगे। चार सिलाई बुनकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से हम पूरी सात पट्टियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे, सात ब्लैक और सात क्रीम कलर के wool से।
ब्राउन, थोड़ा हल्का ब्राउन ऊन wool है ये। इस तरह से बुनते हमने पूरी सिलाई कर ली है। पूरी सिलाई करने के बाद हम इस तरह से नीचे का ये बनकर तैयार हो गया है। हमने इसमें सात धारी ब्लैक कलर की डाली है, उसके ऊपर हमने बाईस धारी बनाते हुए चवालीस सिलाई बुन ली है। अब हम फिर ऊपर ब्लैक कलर की इसी तरह से छप्पन सिलाई बुन लेंगे, दो कलर की धारी डालते हुए। इसको हम एक लंबी पट्टी बनाकर तैयार कर लेंगे। फिर हम इसका एक मोजा तैयार करेंगे। सिलाई करने के बाद socks बनकर तैयार हो जाएगा। इस तरह से हमने इसमें फिर ब्लैक wool जोड़ ली है और ब्लैक wool उल्टी तरफ हमेशा जोड़े। जो भी ऊन आपको जोड़नी है उसे आप उल्टी तरफ से ही जोड़े। इस तरह से उल्टी तरफ इस तरह से बुनकर तैयार हो जाएगा और सीधी तरफ एकदम प्लेन आएगा। पूरा करने के बाद हम फंदों को घटाएंगे। ये बची हुई ऊन से हमने तैयार किया है। दो कलर की कोई भी wool ले ले या तीन कलर की, जैसे भी आपको वो करना हो। हम इतनी लंबी पट्टी बनाकर तैयार कर लेंगे। छप्पन सिलाई हमने नीचे की है, बीस में चवालीस, फिर ऊपर छप्पन सिलाई। इस तरह से बुनते हुए हमने पूरी पट्टी तैयार कर ली है। अब हम फंदों को घटाएंगे। दो का एक करते हुए हम फंदों को घटा लेंगे और जो दो का एक किया है, जो एक फंदा आया है, उसको हम सिलाई पर फिर से उसी सिलाई पर डाल लेंगे। फिर दो का एक, फिर जो फंदा आएगा उसको फिर हम सिलाई पर डालेंगे, दो का एक। इस तरह से आप घटा लें। आप अपने तरीके से भी इसको जिस तरह से आप घटाते हैं घटा लें। पूरा पच्चीस फंदों को हम घटा लेंगे और कुछ इस तरह से घटा कर आएगा। उसके बाद हम इसमें सिलाई करेंगे। आखिरी फंदे को भी हम इस पर चढ़ाकर और इस तरह से उसको बुन लेंगे। उस फंदे को थोड़ा बढ़ाकर इसमें को ऊन निकाल कर गांठ लगा देंगे। सुई में धागा डाल लें। कुछ इस तरह से ये पट्टी बनकर तैयार हो गई है। अब हम ऊन में धागा डालेंगे और इसकी सिलाई करेंगे। ऊन में हमने धागा डाल लिया है। अब हम इसको डबल करेंगे। दोनों किनारों को हम इस तरह से जोड़ लेंगे, जो पीछे से एड़ी का हिस्सा है, इस तरह से ऐसे सीलते हुए फिर हम नीचे से इसको सील लेंगे।
इस तरह से सीलते हुए आप इसको पूरा करें। अगर आपको मेरे ये socks पसंद आए, आप like करें, share करें और चैनल पर नए हैं तो subscribe करें। इस तरह से सीलते हुए हम इसको पूरा करेंगे। अच्छी तरह से इसको सील लें। एडी तक हमने सील लिया है। अब हम दूसरी साइड इसकी सील लेंगे। दूसरी साइड को सील कर हम फिर आपको आगे बताते हैं। ये socks पहनने में बहुत ही सुंदर लगते हैं और जल्दी ही बनकर तैयार हो जाते हैं। wool भी इसमें बहुत ही कम लगती है। इस तरह से सीलते हुए हम इसको कंप्लीट करेंगे। आप अपने पैर के हिसाब से इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये एक मीडियम साइज का socks है जो छः नंबर की पैर में अच्छी तरह से आ जाएगा। इस तरह से सीलते हुए हमने पूरा कर लिया है और अब हम इसको अच्छे से यहाँ पर इस तरह से पक्का कर देंगे। पक्का करके हम धागे को काट लेंगे। इस तरह से हमने धागा काट लिया है। अब हम इसी सुई से आगे का जो हिस्सा है, जो लाइट ब्राउन कलर का है, इसको हम इस तरह से एक एक फंदा सुई पर चढ़ाते हुए पूरे ब्राउन कलर की ऊन को इस तरह से सुई से करेंगे और फिर धागे को खींच लेंगे। पूरे में इसी तरह से आप सिलाई करें। इस तरह से सीलते हुए हम इसको पूरा करेंगे। पूरा करने के बाद हम ऊन को खींच लेंगे और उसमें गांठ लगा देंगे। इसको अच्छी तरह से पक्का कर लें। इस तरह से दोनों तरफ से ऊन को खींचें और खींचकर अच्छी तरह से इसको बांध दें। ऊन को हमने अच्छे से खींच लिया है और इसको बांध देंगे और सुई से इसको हम पक्का कर लेंगे। इस तरह से आप इस ऊपर की तरफ कोई फ्लावर wool से बना ले या कोई सो पीस आपके पास कोई भी फ्लावर का हो या बटन हो, उसको आप यहाँ टाँक सकते हैं। इस तरह से इसको पक्का करते हुए हमने पूरे सिलाई कर ली है और ये कुछ इस तरह से होगी। अब हम इसको सीधा कर लेंगे सिलाई करने के बाद।
जो हमने बाईस सिलाई की थी उन्हीं को हम इस तरह से सील लेंगे। पैर में पैर डालने के लिए हमने इतना हिस्सा इसका छोड़ दिया है। अब हम इसको सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद ये कुछ इस तरह से बनकर तैयार हो गया है और अब हम इसको इस तरह से सीधा करके ऊपर एक फ्लावर या कोई लटकन या फिर कोई बटन कुछ भी आप डाल सकते हैं, ऊपर यहाँ पे लगा सकते हैं। मैंने इस पर एक पम पम लगाकर तैयार किया है। आप अपनी पसंद से इस पे कुछ भी लगा सकते हैं। ये इस तरह से बनकर socks तैयार हो गया है। इसी तरह से आप दूसरा बना सकते हैं। यहाँ पर आप बटन या कोई फ्लावर या wool का फ्लावर बनाकर लगा सकते हैं। मैंने जल्दी में पम पम बनाकर इस पर लगा दिया है। दूसरी पट्टी हमने इस तरह से बना दी है। इसका भी हम इसी तरह से सिलाई करके socks को तैयार कर लेंगे। दोनों socks को तैयार करने के बाद आप इसको यूज करें। लेडीज woollen socks बनकर तैयार हो गए हैं। वो ये देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं, जल्दी ही बनकर तैयार हो जाते हैं। इनमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और बहुत ही कम wool में हम इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं।